हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? मैं Gulfam and welcome back to my channel. तो यार आज के इस वीडियो में मैं आपको keyboard S A seventy six, S A seventy seven और SA 78 में मिलने वाले harmonium tone के बारे में सारी जानकारी देने वाला हूं कि ये टोन कितने नंबर पे होता है, इसमें से निकलने वाला साउंड कैसा होता है, इसको हम लोग जल्दी से कैसे एक्सेस कर सकते हैं और harmonium के कुल कितने टोन्स होते हैं इन कीबोर्ड्स में। अपने Indian म्यूजिक में या क्लासिक म्यूजिक में harmonium का बहुत बेहतरीन या बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, जिसकी वजह से जब भी कोई भी इंस्ट्रूमेंट हम खरीदने जाते हैं keyboard से रिलेटेड तो उसमें harmonium का टोन हम जरूर खोजते हैं कि harmonium के कुल कितने टोन्स मिलेंगे, निकलने वाला साउंड कैसा होगा, क्या रियल harmonium की तरह लग रहा है कि नहीं। एक Casio SA सीरीज के जितने भी keyboard हैं SA 76, 77 और 78, ये सारे एंट्री लेवल keyboard हैं और लर्निंग पर्पज से इन कीबोर्ड्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको इन्हीं keyboard में harmonium का टोन बताना और दिखाना चाहता हूँ। तो ये सारी बातें जानने के लिए जल्दी से अपने keyboard को ऑन कर लेते हैं। ऑन होते ही बाय डिफॉल्ट देखिए जीरो जीरो नंबर का टोन सेट रहता है। ये होता है ग्रैंड पियानो का टोन और इससे निकलने वाला साउंड कुछ इस प्रकार का होता है। अब वैसे इन keyboard में टोटल नंबर ऑफ टोन्स तो 100 होता है, लेकिन harmonium का सिर्फ और सिर्फ एक टोन होता है तीनों keyboard में। लेकिन उसमें भी कंफ्यूजन मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा आगे, मेरी पूरी बातों को ध्यान से सुनिएगा। तो इन तीनों keyboard के लिए जो बुकलेट आती है वो तीनों keyboard के लिए एक ही होती है, सेम बुकलेट। और उस बुकलेट के अंदर जो टोन सेक्शन है, जहाँ पे सारे टोन्स का नेम मेंशन्ड है, वहां पर एक बहुत कंफ्यूजिंग सी चीज एक आपको दिखेगी। जब आप उसको देखेंगे, टोन को देखेंगे, उसको पढ़ते वक्त आपको पता चलेगा कि इन keyboard में harmonium का टोन नंबर होता है 16 और 16 टोन नंबर लगाने के लिए हम डायल पैड से डायल कर दें 1 और 6। देखिए 16 नंबर का लग गया है। अब मैं इसकी आवाज़ अगर आपको सुनाऊं तो 16 नंबर से कुछ ऐसा साउंड निकलता है। तो क्या आपको सुन के लग रहा है कि harmonium का टोन है? शायद आपको लग रहा होगा कि harmonium ही है, लेकिन यार ये harmonium का टोन नहीं है, ये है रीड ऑर्गन का टोन। अब इस चीज़ का प्रूफ मैं आपको यहाँ keyboard से डिस्प्ले से तो दिखा नहीं सकता, क्योंकि डिस्प्ले पे तो टोन का नाम और कुछ भी दिखता नहीं है, सिर्फ टोन नंबर दिखता है, 16 आपको दिख रहा होगा। और यहाँ पे भी कहीं मेंशन नहीं है 16 नंबर पे कि harmonium है कि रीड ऑर्गन है, तो इस बात से तो पता नहीं चल सकता है कि ये 16 नंबर का टोन कैसा है। अगर आवाज़ आप पहचान सकते हैं तो पहचान गए होंगे कि harmonium है कि रीड ऑर्गन है। लेकिन मैं आपको प्रूफ के लिए ये बुकलेट, इसके साथ मिलने वाली बुकलेट दिखाना चाहूँगा, क्योंकि यार मैंने भी ये चीज़ बहुत सर्च किया कि SA 78 में harmonium tone होता भी है कि नहीं, और मुझे फाइनली एक चीज़ पता चली जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। जैसे ये इसके साथ मिलने वाली बुकलेट है और ये देखिए टोन की लिस्ट है, ऊपर आपको टोन लिस्ट दिख रहा होगा। अब इसी टोन लिस्ट में यहाँ 16 नंबर देखिए जो लिखा हुआ है, यहाँ पे देखिए 16 नंबर टोन लिखा हुआ है। तो इस 16 नंबर टोन पे अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे लिखा गया है SA 76 और 78 में रीड ऑर्गन है, सिर्फ SA77 में harmonium tone है। यानी ये जो तीनों keyboard आते हैं इनमें ये भी एक डिफरेंस है कि 16 नंबर का टोन जो होता है SA76 और SA78 में रीड ऑर्गन का होता है, लेकिन SA77 में harmonium का होता है। तो अगर आपको पर्टिकुलरली harmonium बजाना है या आप harmonium के लिए इन कीबोर्ड्स को खरीदना चाहते हैं तो आप SA77 ही खरीदिए, क्योंकि इन keyboard S76 और 78 में ये तो रीड ऑर्गन है। इसके अलावा harmonium का टोन कहीं भी नहीं मिलेगा आपको इस keyboard में। तो यार ये बहुत से लोगों का कन्फ्यूज़न रहता है और मैं आपको इस कन्फ्यूज़न का सोल्यूशन प्रूफ के साथ दिखा चुका हूँ। अगर आपके पास ये वाली बुकलेट है तो आप इसमें देख ले, नहीं हो तो आप नेट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। आप नेट पे लिखेंगे user manual guide of SA77 78 तो ये वाली बुकलेट आपको मिल जाएगी। आप डाउनलोड करके उसमें भी देखेंगे तो आपको यही सेम चीज़ मिलेगा। तो फाइनल कंक्लूजन ये पता चला कि harmonium का प्योर harmonium का टोन आपको SA77 में मिल जाता है, लेकिन उसके अलावा अदर दोनों मॉडल्स में 76 और 78 में 16 नंबर का जो टोन होता है लगता तो है कि harmonium का है, लेकिन एक्चुअल में वो harmonium नहीं है, वो रीड ऑर्गन है। एक बार मैं आपको फिर से सुना दूँ। सो आई होप कि आपको इन keyboard से रिलेटेड harmonium के बारे में सारी बातें पता चल गई हों।